दोस्तों, आज आपको बताएँगे सरसों का प्लांट लगाने की विधि। अगर सरसों का प्लांट आप जो कि खली आप यूज़ करते हैं, वो कैसे बनता है, उसका भी वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन या कहीं दे दूँगा। आप देख लीजिएगा उसका भी वीडियो या कमेंट में पिन कर दूँगा। ये देखिए सरसों का प्लांट है और ये सरसों से कैसे खली बनता है और कैसे इसे ये लगता है। आप गमला में लगा सकते हैं, आप अपने घर में भी लगा सकते हैं घर के सरसों से ही। और ये घर के सरसों से बहुत आसानी से लग जाता है, जो कि घर का इसमें यही खासियत है, जो सरसों का बीज कभी पुराना नहीं होता, आप कभी का बीज से कभी लगा सकते हैं। ये देखिए, ये बीस मतलब चालीस दिन बाद ऐसा देखने को मिलेगा जब लगा दीजिएगा तो। और पानी दीजिएगा नीचे से जो भी हो। ये देखिए पूरा पक गया था, पकने के कगार पे आ गया था। मेरे पास पाँच प्लांट था, पाँचों पकने के कगार पे आ गया था। और इसमें कोई भी उतना खाद देने की आवश्यकता नहीं होती है। आप रोपाई के समय थोड़ी खाद देते हैं, वही जो खाद होता है वो उसी से ये ग्रो कर जाता है। वही आधा के जी या एक के जी का कट्ठा पड़ता है, जो कि आप गमला में पचास ग्राम या पच्चीस ग्राम का यूज़ कर सकते हैं, गमला या बोरी में लगा सकते हैं। और इसमें जो इसके तेल जो निकलता है उसी से आप यहाँ घर में सरसों का तेल खाते हैं। और ये पकने के लिए दो चार दिन में पक जाएगा। ये दस दिन बाद उसका देखिए कैसे पक गया था। और ये देखिए कैसे उसमें से सरसों निकल रहा है। इसे तोरी कहा जाता है बिहार में, और आपके यहाँ का क्या कहा जाता है। मैं इसका कटाई कर दूँगा और कटाई करके इसको मेरे पास ये 200 ग्राम मतलब ये चार प्लांट था, उससे 200 ग्राम निकला था। आप भी देख लीजिएगा अपने, अगर इसके नीचे का जितना पत्ता रहता है वो साग के लिए तोड़ लिया जाता है। इससे साग भी बनता है सरसों का, जो कि बहुत अच्छा खाने में लगता है, वो बहुत आदमी खाते हैं। ये देखिए जैसे ये आप हार्वेस्ट कीजिएगा, मतलब ये नब्बेवा दिन, अभी होली का सीज़न है, इसमें हार्वेस्ट हो जाता है बिहार में। आपके यहाँ कब होता है? और इसे अगर जो बड़े पैमाने पे करते हैं वो इसे खेत में दौनी करवाते हैं, वो भी जैसे गेहूँ दौनी होता है वैसे ही इसका दौनी होता है, नहीं तो झाड़ा जाता है कोई भी लेबर द्वारा, जो कि ऐसा ही झाड़ के निकाला जाता है। और इसके ऊपर वाला जो होता है भूसी, उसे हटा दिया जाता है, उसका भी खाद बहुत अच्छा होता है और ऑर्गेनिक खाद होता है, जिस खेत में पड़ता है वो बहुत अच्छा ग्रो करता है उसका खाद से। देखिए कैसे ये ऑर्गेनिक सरसों हो गया। मेरे पास इसमें कोई भी खाद नहीं दिया हुआ है, जिसके कारण यह अच्छा से ग्रो किया है। और चार प्लांट था तो दो प्लांट अभी सूखा हुआ है, दो प्लांट और बचा हुआ है, दो प्लांट वो बाद में सूखेगा। ये इतना ही तोरी निकला है, मतलब सरसों। और इसका अगर आप पूरा हार्वेस्ट कैसे खली बनता है और कैसे तेल निकलता है उसका वीडियो हम लगा देंगे, उसका मशीन का, और कैसे वो बनता है पूरा प्रोसेस आपको वीडियो जो डिस्क्रिप्शन या कमेंट में पिन रहेगा। और ये लगाए ज़रूर अपने गमला में। आप अब इसे अक्टूबर में लगा दें, अक्टूबर नवंबर में, पच्चीस नवंबर तक।